Hello dear friends, मैं हूं आपका अपना दिलजीत और आज आपके सामने मैं एक चीज़ बनाने वाला हूं जो कि हमेशा ही हैप्पीनेस का प्रतीक है, उसे सिंबलाइज करती है और वो है केक। बहुत ही कॉमन लेकिन never fail recipe ये मैं बना रहा हूं आपके सामने, आलमंड वनीला केक। बहुत ही आसान है, आप कोशिश करेंगे तो यही कहेंगे कि इतने टाइम तक आपने इसे ट्राई क्यों नहीं किया। और इसके इंग्रेडिएंट भी बहुत इजीली अवेलेबल हैं, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। सबसे पहले ये जो इंग्रेडिएंट हैं, ये मैंने एक कप ली है शुगर, इसको मैंने ग्राइंड कर लिया है मिक्सर में अपने आसान करने के लिए, ताकि जब मैं इसका बैटर बनाऊं या मिक्सचर बनाऊं तो ज़्यादा टाइम ना लगे। ये Maida है, ये दो कप लेना है, ये अभी मैंने एक ही रखा है यहाँ पे जस्ट टू शो you. ये आधा कप है ऑयल, आप मैं रिफाइंड यूज़ कर रहा हूँ, और ये एक कप दही है। ये इंग्रेडिएंट मेन रहेंगे इसके, और आधा कप दूध भी इस्तेमाल करूँगा मैं कंसिस्टेंसी इसकी एडजस्ट करने के लिए। सो, इसका अभी मुझे एक मिक्सचर बनाना है और फिर उसका मैं आपको एक केक बना के दिखाता हूँ जो आपको बहुत पसंद आने वाला है। So let me start it now. Vanilla cake को तैयार करने के लिए सबसे पहले मैं इस बॉल में ये डाल रहा हूँ दही, ये डाल दिया है मैंने, और साथ में इसके बाद मैं डाल रहा हूँ इसमें ऑयल भी, ये भी ऑयल भी गया इसमें, ये डाल दिया है मैंने। और इसके बाद मैं इसमें डाल रहा हूँ vanilla essence half a teaspoon, ये half a teaspoon vanilla essence मैंने डाल दिया है। और अब जो ड्राई मटेरियल है वो चीज़ें इसमें ऐड करूँगा। सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ maida, just look at this, ये डाल दिया। और हल्का हल्का शुगर इसमें डालूँगा, फिर इसे थोड़ा मिक्स करूँगा और उसके बाद कुछ और चीज़ें जो भी पड़ेंगी वो साथ साथ बताता हूँ आपको। अब इसको मिक्स करना है। मेरे पास हैंड ब्लेंडर है इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड, लेकिन मैं वो यूज़ नहीं कर रहा हूँ ताकि आपको ये ना लगे कि आपके पास अगर ब्लेंडर नहीं है तो आप घर पे केक नहीं बना सकते, इसलिए मैंने ये स्पैचुला के साथ इसका मिक्स बना रहा हूँ। और जब ये मिक्स तैयार हो जाएगा तो फिर आपको बताऊँगा कि उसके बाद क्या करना है। जो मटेरियल मैंने सबसे पहले डाला था उसको मैंने मिक्स कर दिया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रहा हूँ ये one tablespoon one teaspoon of ये जो है Baking soda, ये मैंने डाल दिया है। और इसमें वन एंड हाफ टी स्पून जाएगा Baking powder, सो ये भी डाल रहा हूँ मैं इसमें।
वन। ये मेरे पास जो मेजरमेंट है वो हाफ टी स्पून की है और ये मैंने तीन बार अगर डाला है तो ये वन एंड हाफ टी स्पून जो है इसमें Baking powder चला गया है। अब फिर इसे मिक्स करूँगा, थोड़ी सी चीनी और डाल देता हूँ इसमें और फिर इसे मिक्स करता हूँ। और मिक्स ऐसे करना है कि इसमें लम्ब्स ना रहें। ये जितनी चीनी थी इसकी वो मैंने इसमें डाल दी है। सो ये चीनी गई इसमें, इसे अब फिर से अच्छे से मिक्स कर देना है। और जब ये लगे कि गाढ़ा हो गया है तो तब आप हल्का हल्का दूध इसमें डाल के, जो कि Room Temperature पे होना चाहिए, इसकी कंसिस्टेंसी जो है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। सो इसके साथ साथ अब मैं इसमें थोड़ा Maida और डाल रहा हूँ। जैसा मैंने कहा है कि टू कप ऑफ Maida, सभी की मेजरमेंट सेम रहेगी, मग अगर सेम है तो या कप अगर सेम है तो मेजरमेंट सेम रहेगी सभी की। सो इसे भी अब थोड़ा और मिक्स करता हूँ and I will show you after this. कुछ लोग जो खाने पीने में बहुत एक्सपर्ट होते हैं या उन्हें पता चल जाता है, वो कहते हैं कि मीठे का भी अगर कच्चापन ख़त्म करना है तो कोई भी जो मीठी चीज़ आप बना रहे हो उसमें एक चुटकी भर नमक ज़रूर डाल लीजिए। सो ये मैंने एक चुटकी भर, a pinch of salt I have also added. और अब आप देख सकते हैं कि ये जो Batter है वो तैयार है, लेकिन बहुत गाढ़ा है केक बनाने के हिसाब से। सो अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालना शुरू करूँगा और जब मुझे रिक्वायर्ड कंसिस्टेंसी इसकी मिल जाएगी, आधे कप से ज़्यादा दूध नहीं पड़ेगा इसमें, और जब इसकी कंसिस्टेंसी तैयार हो जाएगी तो उसके बाद मैं इससे जो एक मोल्ड है केक मोल्ड, उसमें डाल के ओवन में रखूँगा। आप चाहें तो इसे माइक्रोवेव ओवन में बना सकते हैं, ओ टी जी है उसमें बना सकते हैं। सो अब मुझे ये जो मिक्सचर है वो फाइनल स्टेज पे लेके आना है। So I will mix it well और Batter इसका तैयार हो जाएगा तो बताऊंगा आपको। और इन the mean time जब आप ये Batter तैयार कर रहे हैं तो अगर आप ओ टी जी यूज़ कर रहे हैं तो उसे प्री हीट कीजिए, और अगर आप माइक्रोवेव ओवन यूज़ कर रहे हैं तो इसे कन्वेक्शन मोड पे वन एटी डिग्री पे प्री हीट कीजिए। सो अगर आपने माइक्रोवेव में बनाना है तो आप इसे कन्वेक्शन मोड पे बनाएंगे तो ओ टी जी जो है वो तो अपने आप में ही ओवन है, उसमें कोई ऐसी सिलेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन be careful when you are making a cake in microwave oven, always use convection mode of that. Just look at this, ये जो Batter है ये बिल्कुल तैयार हो गया है केक बनाने के लिए। जो मिक्सचर मैंने बनाना था, कंसिस्टेंसी आप इसकी चेक कर सकते हैं। और अब इसे मुझे डालना है केक मोल्ड में, और साथ में मैं डालूँगा, क्योंकि अगर ये आलमंड वनीला केक है तो उसमें आलमंड्स पड़ेंगे ही। सो वो मैंने तकरीबन आठ दस आलमंड्स जो हैं उनको चॉप कर लिया है, वो इसकी टॉपिंग के लिए हैं। इसमें अगर आप चाहें तो चॉकलेट के जो चोको चंक्स हैं वो मिलते हैं, तो क्योंकि अभी लॉकडाउन पीरियड चल रहा है, चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं, so I don't have that. मेरे पास आलमंड्स अवेलेबल हैं, सो वो मैं इसके ऊपर इसको डेकोरेट करूँगा, गार्निश करूँगा इसके साथ। So it is almost done now. Just look at this, ये जो मेरा O T G है, इसे मैंने प्री हीट पे लगा दिया है। जो Batter है, जो मिक्सचर है केक बनाने के लिए, वो तैयार हो चुका है। इसे मैं प्री हीट कर रहा हूँ, जैसा मैंने पहले कहा, एक सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड पे। और अगर आप माइक्रोवेव ओवन में भी केक बनाएंगे तो आपको एक चीज़ याद रखनी है कि वो कन्वेक्शन मोड पे बनेगा और ऐसे ही आप उसका भी टेम्परेचर एक सौ अस्सी डिग्री ही सेट करेंगे और उसे प्री हीट करेंगे। बाद में ये जो केक है ये तकरीबन पैंतीस टू चालीस मिनट्स लेगा और उसके बाद हम जो एक टूथपिक टेस्ट है उससे चेक कर लेते हैं कि केक बेक हुआ है कि नहीं। So accordingly we can adjust the time and the temperature. So it is done. ये जो cake mould है इसे ब्रश के साथ इसके बेस को और जो सारी साइड्स इसकी हैं उसे कोट कर लेना है ऑयल के साथ। सो इसके बाद इसमें थोड़ा सा डालना है आटा। Just do that, sprinkle all over on the sides as well. Going to pour this batter in this cake mold. It should not go beyond seventy-five percent of its capacity, otherwise नहीं तो जब आप इसे बेक करेंगे तो ये जो मटेरियल है ये उससे बाहर आ जाए आ जाएगा। So be careful at the time when you make a cake. As all the mixture goes in, you need to tap it and then to top it with the almonds you chopped. Just do it. You just need six to eight or six to ten almonds for this. Just look at this, it's enough for it. If you have choco chunks, you can sprinkle over it. It is done now. So the cake mold is ready to go in the O T G, and that has already been preheated. I just need to place it there now. The set temperature of the O T G is one eighty degrees and the time thirty-five to forty minutes. अभी मैंने इसे फिक्स किया है thirty-five minutes पे। So I am just going to place it in this. ये मैंने रख दिया है इसमें। Now it is done. I need to wait for thirty-five minutes at, at least. Then after that I will see if it needs more time or not. Half of its time is over, and now let me show you how nicely it is being baked. Just look at this. Just look at this. I just need to wait for a few more minutes and it will be done. Now the fixed time is over. I am going to open this oven. Just look at this cake जो है वो बहुत ही बढ़िया बना है. Let me show you that. Just look at this. I will show you once again.
जैसा कि मैंने पहले कहा था कि केक जब बेक हो जाए तो हम एक टूथपिक टेस्ट करते हैं उसे। ये एक टूथपिक है, इसे मैं इंसर्ट कर रहा हूँ डीप डाउन और अगर ये ड्राई बाहर आएगा तो it means the cake is baked. So it is totally dry and the cake is baked, but I will keep this mould for some time और जब ये Room Temperature पे आ जाएगा तब मैं इस केक को इस मोल्ड से बाहर निकालूंगा। So it is done now. I just need few minutes to get it or to come at the room temperature, then I will bring it out. So cake is done. Just look at this, the cake is ready. अब ये Room Temperature पे आ गया है और इसे अब मुझे एक ट्रे में या प्लेट में ट्रांसफ़र करना है। I will keep a larger tray or a bigger tray than the cake mold. Flip it and just tap it. Just look at this. It is done. You can turn it around very gently, very nicely, and this cake is just in front of you. You can bake a cake for your loved ones even in the lockdown. So it is done. Vanilla, or you can say almond vanilla cake is ready for you, ready for my family, and now it's your turn to give it a try. Video अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। I will be very grateful to you and will wait for the feedback. Thank you very very much. Thank you.